दोस्तों bitcoin में इन्वेस्टमेंट करना आज की डेट में ट्रेंड बनता जा रहा है और क्यों ना हो, लास्ट के तीन महीने में जो bitcoin की प्राइसेस राइज हुई हैं, हर कोई चाहता है क्विक मनी। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कुछ bitcoin एक्सचेंजेस की जो कि अवेलेबल हैं इंडिया में और क्या है उनके प्रोज एंड कॉन्स। दोस्तों bitcoin में इन्वेस्टमेंट करने से पहले आपको रिक्वायरमेंट होगी एक bitcoin wallet की। अब bitcoin wallet कहाँ से लाया जाए? दोस्तों आप लोगों को परेशान होने की जरूरत नहीं है, आपको सिर्फ इतना करना है कि आपको विजिट करना है bitcoin डॉट ओ आर जी और जो पूरा लिंक है वो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। वहाँ पे जैसे ही क्लिक करेंगे एक पेज ओपन होगा जहाँ पे आपके प्लेटफॉर्म के according Windows, Linux, iPhone, smartphone जो भी आप यूज़ कर रहे हैं उसके अकॉर्डिंग bitcoin wallets अवेलेबल हैं। आप उनमें से चूज़ कर सकते हैं और इंस्टॉल कर सकते हैं bitcoin wallet. दोस्तों आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं कि एक न्यूज़ आ रही है जिसमें कि इनकम टैक्स ने जितने भी bitcoin एक्सचेंजेस हैं इंडिया में सब पे नहीं, कुछ bitcoin एक्सचेंजेस पे रेड की है। अब वो रेड क्यों की है? वो रेड इसलिए की गई है क्योंकि जो ई वॉलेट्स में जो अमाउंट आ रहा था, जो बाहर से अमाउंट आ रहा था, प्लस पहले तो कोई इंडिया में ऐसे रेगुलेशंस नहीं हैं जो कि bitcoin की करेंसी को एक्चुअली रेगुलेट कर सके, तो इस वजह से ये रेड की गई है ये चेक करने के लिए कि वो अमाउंट कहाँ से आ रहा है और किन चीज़ों में यूज़ हो रहा है। दोस्तों आप बात कर लेते हैं bitcoin एक्सचेंजेस की जिनको कि आप यूज़ करके bitcoin में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं और बात करेंगे उनकी ट्रांजैक्शन फीस की और प्रोज एंड कॉन्स की। तो लिस्ट में सबसे पहले आता है unocoin. दोस्तों ये एक लीडिंग bitcoin प्लेटफॉर्म है इंडिया में, प्लस इसमें आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं bitcoin में किसी भी बैंक अकाउंट से via online transfer, N E F T या फिर आर टी जी एस। दोस्तों आप देख लेते हैं इनके प्रोज एंड कॉन्स को। दोस्तों unocoin की अगर प्रोज की बात कर ली जाए तो रेगुलेटेड कंपनी है इंडिया में, इसके जो इन्वेस्टर्स हैं वो हैं यूनाइटेड स्टेट्स से। जो इनकी ट्रांजैक्शन फीस है वो है वन परसेंट की, जो कि रिड्यूस हो जाती है पॉइंट सेवन परसेंट तक अगर आप सफिशिएंट ट्रेडिंग करते हैं तो। दोस्तों वहीं अगर कॉन्स की बात कर ली जाए तो इसमें आपको आईडी वेरिफिकेशन की रिक्वायरमेंट होगी, प्लस इसमें प्राइवेसी इतनी ज़्यादा आपको नहीं मिलेगी। दोस्तों unocoin की रेपुटेशन एक ट्रस्टेड ब्रांड की है, आप इसको एक बार ट्राई कर सकते हैं। दोस्तों लिस्ट में अगला एक्सचेंज आता है zebpay। दोस्तों zebpay के बारे में आप लोगों ने सुन रखा होगा। zebpay एक bitcoin प्लेटफॉर्म है जो कि बेस्ड है इंडिया में, प्लस इसकी जो एप्लीकेशंस हैं वो मिलती हैं आपको एंड्रॉयड और आईफोन्स के लिए, जो कि इजी बना देती हैं यूजर्स के लिए परचेज करना बिटकॉइंस किसी भी इंडियन बैंक से। तो अब बात कर लेते हैं zebpay के प्रोज की, जो कि एक रेगुलेटेड कंपनी है इंडिया में, एडिशनल सर्विसेज आपको ऑफर करती है जैसे कि एयर टाइम आप परचेज कर सकते हैं, गिफ्ट वाउचर्स परचेज कर सकते हैं bitcoin के लिए।
सिक्योरिटी फीचर्स काफ़ी अवेलेबल मिलेंगी आपको zebpay में। दोस्तों वहीं अगर कॉन्स की बात कर ली जाए तो इसमें आपको बाय एंड सेल प्राइसेस में फी इंक्लूडेड मिलती है जो कि पब्लिकली डिस्प्ले नहीं होती है। इसमें आपको आईडी वेरिफिकेशन की जरूरत पड़ेगी जो कि प्राइवेट नहीं है। दोस्तों लिस्ट में अगला आता है कॉइनसिक्योर। दोस्तों कॉइनसिक्योर एक इंडियन bitcoin एक्सचेंज और ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म है जिसको कि आप यूज कर सकते हैं। काफी लो फी ऑफर करते हैं जो कि है पॉइंट थ्री परसेंट। इसमें आपको नंबर ऑफ ऑप्शंस अवेलेबल होंगे डिपॉजिट्स करने के जो कि होते हैं I M P S, N E F T, R T G S और कैश डिपॉजिट भी। दोस्तों अब बात कर लेते हैं कॉइनसिक्योर की प्रोस की। रेगुलेटेड bitcoin एक्सचेंज है जो कि बेस्ड है इंडिया में, काफी लो फीस है जैसे कि हमने बात की पॉइंट थ्री परसेंट और वीडियो सर्विस गाइड अवेलेबल है इनकी वेबसाइट पे, आप जाके उसको चेक कर सकते हैं। दोस्तों वहीं अगर कॉन्स की बात कर ली जाए तो ये bitcoin wallet ऑफर करते हैं, बट बेहतर यही होगा कि आप किसी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन को यूज करें बिटकॉइंस को स्टोर करने के लिए। इसमें आपको आईडी वेरिफिकेशन की ज़रूरत पड़ेगी। जो इंटरफेस है वो फर्स्ट टाइम बायर्स के लिए थोड़ा कंफ्यूजिंग हो सकता है। तो हमारे लिस्ट में आखिरी एक्सचेंज आता है कॉइन मामा। दोस्तों कॉइन मामा ऑलमोस्ट हर कंट्री के कस्टमर्स को अलाउ करता है bitcoin को परचेज करना वाया डेबिट कार्ड या फिर क्रेडिट कार्ड। दोस्तों जो इसकी फीस है वो है सिक्स परसेंट की, और अगर आप डेढ़ सौ डॉलर से कम का इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो आपको अपनी आइडेंटिटी बताने की जरूरत नहीं पड़ती है। तो आप बात कर लेते हैं कॉइन मामा के प्रोज की, जो कि ऑलमोस्ट हर कंट्री में काम करता है। हाईएस्ट लिमिट आपको अवेलेबल करवाता है bitcoin पे अगर आप क्रेडिट कार्ड से खरीदते हैं तो। रिलायबल एंड ट्रस्टेड ब्रोकर है। दोस्तों वहीं अगर कॉन्स की बात कर ली जाए तो ये हाईएस्ट फी चार्ज करते हैं क्रेडिट और डेबिट कार्ड पे। तो दोस्तों ये थे कुछ bitcoin एक्सचेंजेस जिनको कि आप यूज कर सकते हैं और इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं बिटकॉइंस में। और दोस्तों एक बात को और ध्यान में रखें कि अभी bitcoin की प्राइसेस काफी ज्यादा हैं, थोड़ा सा वेट कर लीजिए, bitcoin की प्राइसेस जरूर ड्रॉप होंगी और फिर उसके बाद में आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं bitcoin में। और bitcoin में उतना ही अमाउंट इन्वेस्ट करिए जो कि आपको हार्म ना करे जब तक कि कोई रेगुलेशंस नहीं आ जाते हैं इस cryptocurrency पे। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही and thank you so much जिन लोगों ने भी इस चैनल को सब्सक्राइब किया, it really means a lot. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही। Thank you so much for watching this video and I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो प्लीज लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए और सब्सक्राइब करिए इस चैनल को। This is Anurag signing off.